अंतर्राष्ट्रीय संबंधों पर भी देखिएगा नरेंद्र मोदी लगातार प्रयास करते रहे।
जी।
जो विधानसभा लेवल पर थोड़ी लड़ाई बची हुई है उसमें भी एनडीए लगातार अन्य पार्टियों से समझौता कर रहा है और कोलिशन बना रहा है। कांग्रेस घूमी, राहुल गांधी घूमे, पूरा तैयारी करके घूमे, लेकिन आपको ये जान लेना चाहिए कि इन क्षेत्रों में कांग्रेस को क्या हुआ है। कांग्रेस इन क्षेत्रों से लगभग गायब ही हो गई है। एकमात्र पार्टी गठबंधन में कांग्रेस से बची हुई है, उसे एक ही सीट दी गई है।
जी।
अगर भाजपा की बात करिए तो भाजपा ग्यारह सीट पर लड़ रही है, बाकी अपने सहयोगियों को दिया हुआ है। पॉलिटिकल डिप्लोमेसी भी कांग्रेस का बहुत मजबूत नॉर्थ ईस्ट में नहीं है। या भारत जोड़ो यात्रा बहुत नॉर्थ ईस्ट में सफल दिखाया गया था, लगातार लोगों के बीच जाते हुए राहुल गांधी दिखे थे।
हम्म।
कहा गया कि भाई राहुल गांधी का नेचुरल वे है लोगों से इंटरेक्ट करने का, वो भी फायदा पहुंचाता है, लेकिन फायदा कहाँ दिख रहा है ज़मीन पर?
हम्म, हम्म।
यहाँ भी तो आप नरेंद्र मोदी को ही फायदा उठाते देख रहे हैं।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है, आपके अपने सपनों का आशियाना।
नमस्कार, Bharat Live देख रहे हैं आप। Bharat Live की चुनावी यात्रा Bihar के अलग-अलग लोकसभा क्षेत्र में जा रही है। अलग-अलग लोकसभा क्षेत्र में हम घूम रहे हैं, जनता का मिजाज भाप रहे हैं कि क्या 10 सालों में मोदी सरकार ने उनके लिए जो वादे किए थे वो वादे पूरे हो गए हैं क्या। मोदी सरकार के खिलाफ भी एक बड़ी एंटी इनकम्बेंसी है। 10 सालों में मोदी सरकार ने जो वादे किए, कुछ वादे पूरे हुए, कुछ अधूरे रह गए। इन अधूरे वादों के साथ क्या 2024 लोकसभा चुनाव में जो 400 का पार आंकड़ा है, Bihar हो, बंगाल हो, उत्तर प्रदेश हो, यानी कि पूर्वोत्तर जो भारत है, इस भारत में उनके इस ताकत को रोकने के लिए उनके विपक्ष ही एक मजबूत इंडिया गठबंधन बनाई गई है, जिसमें ये लगातार दावे किए जा रहे हैं कि कुछ सीटों पर इनको रोक लिए जाएंगे। इतना ही नहीं, नॉर्थ ईस्ट की भी अगर बातचीत की जाए तो वहां पर भी कई ऐसी बातें उठ रही हैं, जैसा आपने देखा होगा मिजोरम से लेकर के जो अन्य राज्य हैं, मोदी सरकार को रोकने के लिए क्या-क्या वहां पर नहीं किए गए हैं। क्या वाकई में ये परिस्थितियां बन रही हैं कि पूर्वोत्तर राज्य में विपक्षी दल एनडीए को रोकेंगे ही रोकेंगे, तो फिर नॉर्थ ईस्ट में भी रोक लेंगे? क्या है पूरा मामला? चलिए जांच पड़ताल में आज इन विषयों पर अपने संपादक डॉक्टर नमन मिश्रा सर से जुड़ते हैं। सर, Bihar में तो हम लोग घूम रहे हैं, एक बड़ी एंटी इनकम्बेंसी हम देख रहे हैं, कुछ वादे अधूरे रह गए नरेंद्र मोदी के, जो वादे वो पूरे नहीं कर पाए। हमने मैनिफेस्टो भी देखा, मोदी की गारंटी, उसमें कुछ चीज़ें तो पूरी हो गई हैं, लेकिन म-, मजबूत कुछ चीज़ें हैं जो अधूरी हैं। वहीं Bihar के बंगाल और उत्तर प्रदेश, इन राज्यों में विपक्षी कह रहा है कि हम रोकेंगे। नॉर्थ ईस्ट में भी चर्चा कर लेते हैं, वहां पे भी मोदी को रोकने की बड़ी तैयारी चल रही है। वाकई में रोक पाएंगे क्या वहां पे सर?
देखिए, एंटी इनकम्बेंसी एक बड़ा जेनरिक सा शब्द है। इसे इस इसे जब आप बोलते हैं तो आप इसमें सम्मिलित कर लेते हैं वो सारी चीज़ें जो वर्तमान सरकार के खिलाफ जा रही हों।
हम्म।
बहुत दिन तक एक ही जगह पर एक ही शर्ट आपको बहुत पसंद हो, पहनते पहनते मन उब जाता है।
जी।
कई बार कोई बटन टूट जाता है, उसके बाद हटाते हैं।
हम्म।
कई बार उस, उस शर्ट पर हो सकता है कि आपको कुछ आपका बैड लक रहा हो तो आप नहीं पहनते पसंद होने के बावजूद भी।
हम्म। जी।
तो ज़रूरी नहीं कि गलती ही हो, कई बार परिस्थितिवश भी एंटी इनकम्बेंसी लागू होता है।
हम्म। हम्म। लागू हो जाता है।
जनरली दस साल के शासन के बाद माना जाता है कि परिस्थिति परिवर्तन होता है और उसी की लहर पर सवार होकर विपक्ष इस बार मोदी को रोकने की तैयारी कर रहा है।
हम्म।
देखिए, निश्चित तौर पर मैं एक बात बता दूं, बंगाल, Bihar, उत्तर प्रदेश और दिल्ली, इन इलाकों में इंडिया गठबंधन काफ़ी मजबूत है।
हम्म। हम्म।
यहाँ 200 सीटों के आसपास की लड़ाई है, 400 प्लस जाना है।
हम्म।
इसमें महागठबंधन दावा है कि हम आधा आधा कर देंगे, पचास पचास परसेंट सीट हम ले लेंगे, पचास से मोदी आ पाएंगे, जो कि महागठबंधन के लिए बहुत अच्छा नहीं है, लेकिन मोदी को रोकने के लिए इतना काफ़ी उनके हिसाब से हो सकता है।
जी। हम्म। अच्छा, अच्छा।
हम बार बार कहते हैं कि पूर्वोत्तर के इलाकों में, हिंदी भाषी क्षेत्रों में अगर मोदी मजबूत नहीं होंगे तो नॉर्थ ईस्ट में तो उनके खिलाफ इनकम्बेंसी बन ही रहा है।
बिल्कुल।
जो साउथ के क्षेत्र है वहाँ पर कहा है, माना जाता है कि भाजपा बहुत मजबूत नहीं है।
जी।
हालांकि धीरे धीरे भाजपा ने ये सब भ्रम तोड़ दिया है और आज ये जो श्रृंखला जाँच- पड़ताल में हम लेके आए हैं, इसका कारण ही यही है।
हम्म। हम्म। हम्म।
दरअसल कई यंग वोटर्स, यूपीएससी एस्पिरेंट्स मुझे बार बार फ़ोन कर रहे हैं कि सरकार के, के काम पर भी थोड़ा सा चर्चा होना चाहिए।
जी।
जो डिप्लोमेटिक फैसले लिए गए हैं, जो आंतरिक गृह के फैसले लिए गए हैं विभाग के द्वारा, उन पर भी चर्चा होनी चाहिए।
हम्म।
बार बार हम देखते हैं फिल्मों के माध्यम से आर्टिकल थ्री तीन सौ सत्तर, तीन सौ सत्तर या जो भी हो, उस माध्यम से भी दिखाया जाता है बार बार कि अमित शाह नरेंद्र मोदी के कहने पर बहुत एग्रेसिव हो गए हैं, चीन को आंख दिखाने की तैयारी हो रही है, आसपास के जो बड़े देश हैं उनसे अच्छे मित्रवत संबंध बनाए जा रहे हैं।
तीन सौ सत्तर। जी, जी। हम्म।
लेकिन घर में ही क्या हो रहा है?
हम्म।
मणिपुर हिंसा और मणिपुर में कुकी मैती की लड़ाई ने पूरे देश दुनिया में एक्सपोज किया मोदी जी को, लेकिन उस पूरे मामले को जिस तरह से डिप्लोमेटिकली हैंडल किया गया वो भी सराहनीय है।
जी। हम्म।
आज भी आप देख लीजिए कि मतलब ये तो लड़ाइयाँ तो होती ही रहनी हैं, तनाव सांप्रदायिकता तो लगातार चल रहा है, दो गुट हैं, दो समुदाय हैं, ईद भी साथ में, रामनवमी भी साथ में, तो थोड़ा उछिटपुट चलता है।
हम्म, जी। हम्म।
लेकिन जो स्ट्रैटेजिकल फैसले लिए गए हैं मोदी के द्वारा या मोदी सरकार के द्वारा, उन पर हम विश्लेषण जरूर करना चाहिए।
बिल्कुल सर।
देखिए, हो सकता है कि उत्तर प्रदेश, Bihar और इन इलाकों में मोदी को रोकने के लिए एक बड़ी रणनीति के तहत महागठबंधन भावी पड़ जाए, लेकिन इसे वो कंपनसेट साउथ से करेंगे, इसे वो कंपनसेट नॉर्थ ईस्ट से करेंगे। तो आज इस श्रृंखला में हम नॉर्थ ईस्ट की बात करेंगे।
जी।
देखिए, नॉर्थ ईस्ट में आठ स्टेट हैं, आठ स्टेट हैं, आठ स्टेट में पचास मिलियन की आबादी है, जिसमें से तीस मिलियन वोटर्स हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसमें पच्चीस सीटें हैं, आठ राज्यों में पच्चीस सीटें हैं लोकसभा की।
हम्म।
इन पच्चीस में पिछली बार उन्नीस में जो भाजपा जीती थी वो लगभग उन्नीस सीटें थीं।
हम्म, हम्म,
अब उनका टारगेट है कि इसे बाईस पहुंचाया जाए, यानी बाईस सीटों पर अब भाजपा पच्चीस में से जीतने की तैयारी कर रही है।
हम्म। जी।
और वो कौन कौन से स्टेट्स हैं मैं आपको बताता हूँ।
जी।
देखिए, जो स्टेट्स हैं नॉर्थ ईस्ट के, असम, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, त्रिपुरा, मणिपुर, नागालैंड, मिजोरम और सिक्किम। इसमें लगभग तीस मिलियन के आसपास वोटर हैं और इसमें अकेले असम में चौदह सीटें हैं। तो आप इससे अंदाज़ा लगाइए कि, कि कितना महत्वपूर्ण हो जाता है यहाँ से मोदी को अच्छा रिजल्ट लेकर आना, जो डैमेज उत्तर प्रदेश में होगा, जो Bihar में होगा, जो पॉसिबली बंगाल में डैमेज होगा, उसे तो आसानी से रिकवर किया जा सकता है नॉर्थ ईस्ट से।
हम्म। जी। मतलब उधर मैनेज कर सकते हैं, अगर इधर डैमेज होंगे तो उधर मैनेज किया जा सकता है।
बिल्कुल। 2019 में 19 सीटें जीतकर मोदी जी ने यही काम किया था।
हम्म।
अब उनका टारगेट है कि भाई हो सकता है कि Bihar में हम कह रहे हैं, बड़े बड़े विश्लेषक कह रहे हैं कि एनडीए टक्कर में है लेकिन कमज़ोर पड़ रहा है, तीसरी सीट आएगा। मेरा आकलन है कि ज़्यादा गड़बड़ाएगा तो तैंतीस चौंतीस तक जाएगा, बहुत खराब रिजल्ट रहा तो तैंतीस से तैंतीस के आसपास जाएगा, अच्छा रहा माने एवरेज रहा तो पैंतीस छत्तीस आएगा, और अगर बहुत बढ़िया हो तो चालीस में चालीस जीत जाएगा, ये भी जान लीजिए।
हम्म।
तो जो सीटें डैमेज हो रही हैं यहाँ पे उत्तर प्रदेश में चार पाँच चार पाँच चार पाँच ऐसे करके सीट डैमेज हो रही हैं, तो इनको कहाँ मैनेज करेंगे?
जी। जी, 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 जी। हम्म।
इनको नॉर्थ ईस्ट में ही मैनेज किया जाएगा। और नॉर्थ ईस्ट की देखिए खास बात क्या है, राहुल गांधी गए, यात्राएं की, लगातार कांग्रेस कुकी मैती और जो महिलाओं को वहाँ एक समुदाय के प्रताड़ित किया गया, नग्न करके घुमाया गया, उसको एक बड़ा इशू बनाया गया और बनना भी चाहिए।
प्रताड़ित किया गया। जी, जी, जी। जी।
और जिस तरीके से Bihar में महागठबंधन सरकार के खिलाफ भी कोई राज्य में कोई गलती क्राइम होता था तो भाजपा जैसे विरोध करने जाते थे तो लोग कहते थे कि अरे मणिपुर में देखो क्या हो रहा है, मणिपुर नहीं दिख रहा है, मणिपुर जल रहा है।
हम्म, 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 हम्म।
असम, मणिपुर, इन जगहों पर एक ट्राइबल जो नक्सल्स हैं उनका एक बड़ा आतंक रहा है, कालांतर में रहा है।
जी। हम्म।
आज की तो बात ही मत कीजिए, हेलीकॉप्टर से घूमने से लोग डरते थे।
जी, जी।
बड़े बड़े जंगल हैं बीहड़, उनमें कुकी मैती और बहुत सारे, कुकी मैती तो फिर भी नहीं है, बोडो ट्राइब्स हैं।
हम्म।
वो ट्राइब्स आपस में टर्फ वॉर करते हैं, सरकार को परेशान करते हैं, वहाँ पर प्रशासन को लागू करने से, शासन को लागू करने से रोकते हैं। इसकी वजह से रिटेलिएशन होता है।
जी।
और इसमें अक्सर हमने देखा कि पूर्ववर्ती सरकार में किसी का नाम नहीं लूँगा, लगातार कमज़ोर रही। हाँ, नरेंद्र मोदी के आने के बाद से एक दो चीज़ें जो बड़े फैसले नरेंद्र मोदी ने लिए, फिर मैं कहूँगा महिमा मंडन नहीं कर रहा हूँ, जो फैसले हुए उन फैसलों और उन फैसलों के द्वारा जो रिजल्ट्स आए हैं उन पर चर्चा कर रहा हूँ।
हम्म। जी, जी, जी।
तो जो फैसले लिए गए हैं, हमने वो फैसले यहाँ रखे हुए हैं लिखकर, मैं उन पर चर्चा कर देता हूँ सीधे।
जी।
देखिए, लगभग 2014-15 में नरेंद्र मोदी आए थे, तब से उनका एक विशेष नज़र जो रहा है वो राष्ट्रीय मुद्दों पर रहा है।
बिल्कुल।
अंतर्राष्ट्रीय संबंधों पर भी देखिएगा नरेंद्र मोदी लगातार प्रयास करते रहे, लेकिन देश में कितनी समस्याएं थी उनको पहले रिजॉल्व करना जाता है।
जी, जी।
मैंने घर पहले ठीक हो तब ना बाहर ठीक करेंगे, सड़क बनाएंगे बाद में, पहले घर तो अपना ठीक कर लें। और असम, नॉर्थ ईस्ट के एरियाज, जम्मू कश्मीर, ये एक बड़ा स्ट्रांग होल्ड था जहाँ पर Bihar देश की सरकार को बहुत ताकत नहीं थी, थी भी तो जो सेंट्रल फोर्सेस थी उनको थी, States को ज़्यादा पावर दिया गया था। आपने देखा किस तरीके से आर्टिकल थ्री सेवेंटी में दिखाया गया कि एबॉलिश किया गया उसको, चेंजेस लाए गए, मुख्य धारा से, देश की मुख्य धारा से कश्मीर को जोड़ा गया।
जी, जी, जी। हम्म।
इसी तरीके से बाकी जो नॉर्थ ईस्ट के स्टेट्स हैं वहाँ भी एक कोशिश की गई। तो क्या क्या किया गया मैं बताता हूँ आपको। 2019 से 23 के बीच में 11 शांति समझौतों पर हस्ताक्षर किए गए हैं।
अच्छा।
11 शांति समझौतों पर लगातार जो नॉर्थ ईस्ट के इलाके हैं वहाँ किए गए।
हम्म,
यानी औसतन 2019 से 23 के बीच में एक से अधिक शांति समझौता लगातार होता रहा।
हम्म, मतलब ये एक बड़ा मुद्दा है शांति समझौता, क्योंकि जिस तरीके से वहाँ की परिस्थितियाँ सर बनी, काफ़ी हमने हमने सुने भी हैं, देखे भी हैं कि मामला गड़बड़ा जाता है, छोटे-छोटे मुद्दे इशू बन जाते हैं सर।
बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल। मैंने कहा कि ट्राइबल्स जो हैं वो बड़ा बड़ा और कौन कौन से ट्राइबल्स हैं? ब्रू बोडो एक समझौता किया गया, फिर ब्रू रियांग समझौता हुआ, इसी में कार्बी आंगलोंग जो समझौता हुआ हुआ उल्फा शांति समझौता हुआ, असम मेघालय अंतर्राज्यीय जो सीमा समझौता था, विवाद था, एक बहुत बड़ा विवाद था, इसे इसे निपटाया गया।
हम्म। जी। जी।
तो इन क्षेत्रों में कहीं ना कहीं शांति प्रदान करने के लिए, शांति लाने के लिए एक बड़ा योजनाबद्ध तरीके से काम किया गया, फैसले लिए गए, जो फैसले पूर्ववर्ती सरकार, मैं बार बार कह रहा हूँ, नहीं ले पाती थी।
हम्म।
देखिए, अर्बन नक्सल्स की बात होती है, नक्सल्स की बात होती है।
जी। जी।
आप जानते हैं कि धीरे धीरे एक पुराना शासन, फिर मैं कहूँगा याद कीजिए कि अब नक्सल्सवादी संगठनों को उल्का, उल्फा, ये बोडो लगातार सुनते थे, लेकिन धीरे धीरे ये चीज़ें कम होने लगी हैं।
हम्म, हम्म, जी। जी।
और जैसे ही आप सेंट्रल फोर्सेस का ताकत बढ़ाइएगा, जैसे ही आप सरकार को ताकत दीजिएगा राज्यों में, वैसे ही ये जो स्ट्रॉन्ग होल्ड्स हैं ये धीरे धीरे कमज़ोर होते हैं।
हम्म। जी।
और इसी पर कहीं ना कहीं काम किया गया। देखिए, जो हमारा एक, एक देश का कानून पहले से बनाया हुआ था, उस कानून के बारे में बात कर लेते हैं। Arm forces special power act, ये इतनी ताकत दे देता है आर्म फोर्सेस को कि लॉ और जो पीस है उसको इस्टेब्लिश करने के लिए ये किसी हद तक जा सकते हैं।
जी।
एक्सट्रीमिस्ट ताकतों से लड़ने के लिए वायलेंस का भी इख्तियार कर सकते हैं। तो इसकी वजह से ये ताकत बढ़ जाती थी। इसके अलावा <clears throat> ये जो ताकत थी इसे नॉर्थ ईस्ट में विड्रॉ कर लिया गया था और त्रिपुरा में 2015 में, मेघालय में 2018 में, और 15 डिस्ट्रिक्ट नागालैंड में थे, वहाँ से भी हटा लिया गया था। और जो मणिपुर का इलाका है, असम का इलाका है, अरुणाचल प्रदेश का इलाका है, उसमें से भी हटाया गया। तो आप समझिए कि इसकी वजह से जो नागरिक हैं या जो टेंशन जो क्रिएट रहता है वो भी कम कम हुआ है। तो इन फैसलों की वजह से कहीं ना कहीं जो एक बड़ा सिक्योरिटी लैप्स हुआ करता था या एक, एक क्या बोलते हैं उसको, कंटेंशन जो लगातार बना रहता था, वो भी समाप्त हुआ है।
हम्म। जी। जी।
और जितनी ट्रीटीज़ हुई हैं इनकी वजह से आप देखिएगा सड़कों का एक बड़ा जाल बना, धीरे धीरे व्यापार और जो बाकी राज्य हैं देश के उनसे इसको जोड़ा गया। और एक बड़ी बात यह हुई कि ये क्षेत्र बाढ़ से भी लगातार प्रभावित रहते हैं, असम खास तौर पे बड़ा प्रभावित रहता है।
जी, जी। जी, जी।
और ऐसे में यदि आप बाढ़ से भी लड़ रहे हैं, और आप जो टर्फ वॉर है उसमें भी लड़ रहे हैं, तो बड़ा मुश्किल हो जाता है राज्य को आगे विकसित कर पाना। इन क्षेत्रों में एक और विशेष बात आपको बता दें कि कांग्रेस घूमी, राहुल गांधी घूमे, पूरा तैयारी करके घूमे, लेकिन आपको ये जान लेना चाहिए कि इन क्षेत्रों में कांग्रेस को क्या हुआ है। कांग्रेस इन क्षेत्रों से लगभग गायब ही हो गई है। अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड, सिक्किम और त्रिपुरा, इसमें जितनी ज़्यादा सीट लोकसभा की सीटें हैं इन सब पर वो गायब हो गई है। जो विधानसभा लेवल पर थोड़ी लड़ाई बची हुई है उसमें भी एनडीए लगातार अन्य पार्टियों से समझौता कर रहा है और कोलिशन बना रहा है, और जो एकमात्र पार्टी गठबंधन में कांग्रेस से बची हुई है उसे एक ही सीट दी गई है लोकसभा की, और बाकी असम की बात मैं कर रहा हूँ, और एक तेरह सीट पर लड़ रही है कांग्रेस और एक सीट दे दिया है उसको। और वहीं अगर भाजपा की बात करिए तो भाजपा ग्यारह सीट पर लड़ रही है, बाकी अपने सहयोगियों को दिया हुआ है। तो ये भी एक बड़ा इशू आ रहा है। पॉलिटिकल डिप्लोमेसी भी कांग्रेस का बहुत मजबूत नॉर्थ ईस्ट में नहीं है। या भारत जोड़ो यात्रा बहुत नॉर्थ ईस्ट में सफल दिखाया गया था, लगातार लोगों के बीच जाते हुए राहुल गांधी दिखे थे। कहा गया कि भाई राहुल गांधी का नेचुरल वे है लोगों से इंटरेक्ट करने का, वो भी फायदा पहुंचाता है, लेकिन फायदा कहाँ दिख रहा है ज़मीन पर? यहाँ भी तो आप नरेंद्र मोदी को ही फायदा उठाते देख रहे हैं। और मैं फिर कह रहा हूँ, जो डैमेज यहाँ हो सकता है पॉसिबल, उसको नॉर्थ ईस्ट में वो रिकवर कर लेंगे।
नॉर्थ ईस्ट में नरेंद्र मोदी की एक बड़ी रणनीति है और इस रणनीति के तहत क्या काम हो रहा है जाँच पड़ताल में विशेष रूप से हमने नॉर्थ ईस्ट पर चर्चा की है। हमारे संपादक नमन मिश्रा सर ने जाँच पड़ताल किया है कि आखिरकार डैमेज अगर इधर किया जाएगा तो उधर कैसे मैनेज किया जा सकता है। जुड़े रहिए, तमाम जाँच पड़ताल Bharat Live पर चुनावी यात्रा के दौरान अलग-अलग क्षेत्रों की हम करते रहेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, देखते रहिए Bharat Live. धन्यवाद।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।